नवश्कार दोस्तों तो कैसे हैं आप मैं संजा कुपता दोस्तों जीवन में बहुत कुछ सीखने को मलता है और यह एक छोटी सी कहानी भी आपको जीवन में बहुत कुछ सिखाने वाली हैं कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम परिशानियों से बहुत जादा परिशान हो जाते हैं ये एक छोटी सी कहानी इस कहानी को पूरा जरूर सुनिएगा क्योंकि ये कहानी आपके जिंदगी में बहुत कुछ आपको सिखाने वाली है कुछ ऐसा बताने वाली है जिसे आप अपने जिंदगी में कभी भी किसी भी वक्त चुनौतियों से और मुश्किलों से ढट कर सामन कर सकते हैं जी हाँ आईए शुरुआत करते हैं इस चोटी सी कहानी के लेकिन उसके पहले आप कौशे शेर से हमारी एक कहानी देख रहे हैं इस वीडियो के कॉमेंट सेक्षन में बताना बिलकुल भी ना भूलें एक बार की बात है एक राजा ने बहुत सुंदर महल बनवाया और महल के मुख्य द्वार पर ही एक गनित का सुत्र लिखवाया और उसने गोशना की कि दुनिया का कोई भी इंसान जो मेरा उत्राधिकारी बनना चाहता है वह गनित के इस सुत्र को हल कर दे और सुत्र के हल करते ही द्वार खुल जाएगा और फिर मैं उसे अपना उत्रा अधिकारी घोशित कर दूँगा राज के बड़े बड़े गनितग्य आये और सुत्र देखकर वो लोट गये किसी को कुछ समझ में नहीं आया कि वो कैसा सुत्र था धीरे धीरे वक्त गुजरता गया और आखरे दिन आ चुका था उस दिन तीन लोग आये और कहने लगे कि ह हम इस सुत्र को हल कर देंगे उनमें से तो दो दूसरे राजिके बहुत बड़े गनितग्य थे और वो दोनों अपने साथ बहुत से पुराने गनित के सुत्रों की पुस्तकों को लेकर आये थे लेकिन एक विक्ति जो साधक की तरह नजर आ रहा था सीधा साधा कुछ भी सा साथ नहीं लाया था उसने कहा मैं यहां बैठा हूँ पहले इन्हें देखता हूँ अगर इन दोनों ने इस दर्वाजे को खोल लिया तो कोई बात ही नहीं और वह सूचता हुआ बैठा रहा और फिर उन दोनों ने गहराई से सूत्र हल करने में लग गए लेकिन काफी मेहन शुरू हो चुका है तब साधक ने अपनी आख खोली और सहज मुस्कान के साथ ही द्वार की ओर गया और साधक ने धीरे से द्वार को ढखेला और यह क्या द्वार तो खुल गया राजा ने साधक से पूझा कि आपने ऐसा क्या किया तब साधक ने बताया कि जम मैं ध्यान में बैठा तो सबसे पहले मेरे मन से आवाजाए कि क्यों न यह जा चलें कि सूत्र है भी या नहीं दरवाजा बंद है या भी नहीं इसके बाद इसे हल करने की मैं सोचूंगा और मै दोस्तों यह एक छोटी सी कहानी हमें आमारे जीवन में बहुत बड़ी बात सिखाती है कि यह कई बार हमारे जिंदगी में भी ऐसा ही होता है समस्याएं होती नहीं है पर हम अनावश्य कुल जनों में फस कर किसी भी बात को समस्या बना लेते हैं और सोच सोच कर एक छोटे से विचार को हम इतना बड़ा बना लेते हैं और परिशान हो जाते हैं तो दोस्तों ये छोटी सी कहानी आपको कैसे लगी कहानी अच्छी लगी हो तो इस कहानी के लिए एक लाइक कॉमेंट और शियर और मैं हूँ आपका दूस्त संजय गुपता सतना इस वीडियो को जरूर लाइक करिये और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिये ताकि हम और भी आपके लिए ऐसे ही धेरो सारी कहानिया लाते रहें बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद